हेलो सुदेंट्स मैं मनीश शर्मा इस वीडियो में हम बात करेंगे उससे आगे की कुशन आज अपना यह जो चेप्टर एट का है वो आज कंप्लीट कर लेंगे तो देखीगा वन बाइवन कुशन 25 वाज़ो कुशन है एक राजमारक एक मिनार के नीचे से ओकर गुजरता है एक आदमी मिनार के सिकर से एक कार को अनुमन कौंट 3 डिगर देखता है वह कार एक समान गती से मिनार की नज़दी का रही है तो 6 सेकिंड के बचाद कार का अनुमन कौंट 60 डिगर हो जाता है तो कार कितने समय में मिनार के नीचे से गुजरेगी कहनेक बात ये है कि 25 ऐस जो कुशन हैं मान्दो ये एक मिनार है ठीक है और मिनार की उसने फ़ाइं महां नहीं दे रिखनी होगी और यह आपर two गाड़ी यहां पर मानदो ऐसे यहां गाड़ी खटी है और तो गाडी खढ़िये तो इसी समझे यहां जब उसने उपर की तब से इसाज बाग से गाडी को आते देखा है तो उसका कौं कितने का था 3 degree का था किते degree का था 3 degree का था लेकिन 6 second बात में वहाँ पे जो कोण बन गया वो 60 degree का बन गया अब थोड़ी सी गाड़ी ओर चली और गाड़ी ओर चली तो यहां के रुख गई वो ऐसे समझे 6 second बात में और उसका जो अवनमन कोण है मान लो यहां पर तो अनम को अनुक्ती दिग्री का था और यहां पर कितने का हो गया साथ का तो यह साथ डिग्री का हो गया समय कितना देर का है छे सेकेंड देर का था तो चाल बरावर क्या होता है दूरी बटे समय तो दूरी हमें यहां से लेकर यहां तक दूरी मालूम करनी है ना कि चाल मालूम करनी है तो दूरी बरावर क्या हो जाएगा चाल गुणा समय चाल को मैंने वीचे दर्स आया है समय को टीन से रिपर्जेंट करेंगे और दूरी को डीन से में परजेंट करते हैं तो छाल मेंने वी है और आज में टाइब कितना है तो यहां से लेकर यह यहां कितना उगया सिभ्स वी हो गया कि नी हो गया समय स्मय था in.व हो टाम its делать और इसका कितना हो पिर? इसका अगर है VT क्योंकि इसका में टाइम ही नहीं मालूँ और टाइम पुछा है कि कितने टाइम बाद में मिलेगा तो देखेगा इस कुछेओं कैसे करना है मिनार के उचाहिए क्या माले है मिनार के उचाहिए H मीटर है समेप पुछे अपने से तो तिरबुछे A, B, C में तिरबुट में ते अनुपातों से 10 ठीटा लम बटे आधार H बटे VT 10 ठीटा बाद H VT जिसमें ठीटा वेलु कितने थी 60 और 10, 60 का मान होता है अंडूर 3 H बटे VT तो H बाद क्या आ गया अंडूर 3 VT समी के नुमबर 1 इसी परकार इसी परकार तिरबुछ ले लेंगे A, B, D में तिरबुछ A, B, D में A, B, D का क्या हो जाएगा वो लम बटे आधार 10, 30 है H बटे यहां से लेके यहां तर पुरी डिस्टेंस कितनी का और कि 6 V पलस VT को लिए 6 V पलस VT 10, 30 का मान एक बटे अंडूर 3 6 V पलस VT इसको इसी गुना किया तो H अंडूर 3 ब्राबर 6 V पलस VT 6 V पलस VT यह समीगन नमबर दो समीगन एको दो में रखने पर समीगन एको दो में रख दो इस H कमान यहां रख देते है अंडूर 3 VT ब्राबर 6 V पलस VT अंडूर 3, अंडूर 3 कितना हो दा 3 3 VT ब्राब 6 V पलस VT अब VT दराएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का 3 VT में से VT निकाला तो कितना हो गया 2 VT 6 V V से V कैंसिल तो 2 T ब्राबर कितना हो जाएगा 6 बटे 2 3 तो टाइम कितना मिला आपने को 3 सेकेंड कितने समय बाद में कर लेगा 3 सेकेंड बाद में हो इस राजमार्क से होकर गुजरेगा एक बाद फीच से देखें दूरी ब्राब चाल गुणा समय होता है यहाँ टाइमिंग 6 सेकेंड देरका था तो चाल क्या थी अपने बी थी तो दूरी क्या हो जाएगे 6 भी हो जाएगे इसकी बीटी हो जाएगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी कितने होगी 6 भी प्लस बीटी हो जाएगी तिपुझ A, B, C में 10 थीटा लंब बटे आधार 10 शाट का मान अंडूर 3 था H बटे VT अब इसको बज़े गुणा किया तो H बटे 3 VT इसकी बगा तिपुझ A, B, D में 10 थीष और 10 थीष अंडूर लंब बटे आधार H बटे 6 भी प्लस VT 10 थीष का मान एक बटा अंडूर 3 होता है और H बटा 6 V प्लस VT वज़े गुणा किया तो H अंडूर 3 भी प्लस VT हो गया अब यहाँ पे देखो सम्मिगण एक को इसमें रख दो 2 की जग़ए H की जग़ए अंडूर 3 वीटी गुणा V अंडूर 3 अंडूर 3 अंडूर 3 तीन VT और 6 भी प्लस VT VT उदर जाएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का 3 VT में से VT निकाला 2 VT बरावर 6 V V और V से Cancel Out तो क्या रहा गया 2 T बरावर 6 तो T बरावर 6 बटा 2 2 का बाख 6 में जा रहा था 3 तो टाइम कितना आगया, 3 सेकेंड, मदला इस कारती है हुआ, कि कार कितने समय में मिनार के निचे से होके उग गुज़रेगी, 3 सेकेंड में होके गुज़रेगी, ये हमारा 25 वा कुशन था, अब 26 का कुशन देखें, कैसे करना है, 26 का कुशन देखें, इसके बाद है अपने 2 इसका देखें, मिनार के आदार से, और एक सालेखा में, 4 मिटर नो मिटर दूरी पस्तित, दो बिंदो से, मिनार की सिकर का उनिन कौन, पूरा कौन है, पूरा कौन के बारे मैं बता चुका हम, फिर भी एक बार फिर से बता देता हूं, कि पूरा कौन वो कौन होते हैं, जिन ठीक है और इस मिनार से पूरा कोड बना रहा है पूरा कोड का मतलए योग अबर ये अपना, ये तो ऋजाएगा ठीटा तो ये क्या हो जाएगा ? नबब माइनस ठीटा क्योंकि दो कॉणों का यहाँ नबब होता है देख लो इन दोरों को जोड़ते हैं तो 90 बनता है अगर यह 30 का होगा तो यह 60 का होगा अब यह मत बोल देना सरी यह यहां पर यह 60 का होगा तो यह 30 का होगा मैंने क्या बोला है हमेशा पास वाला जो कोर्ण हो हमेशा ज्यादा का होगा इसलिए अगर आप यहां ज्यादा ल पे थीटा लेख दिया हमें इसको मान लिए … इसने सिर्ट करवाना चाहता है यह कि मिनार की स्भाने मुशें है 6 prone में है त़र की बित्व करवाना चाहता है है is 6 come 6,0 के १यवागी क्या है दिया है कि और यह भी बोला है कि यहां से लेकि beginning यह दो hours ness नौ मिटर है, B, C है 4 मिटर, और B, D है 9 मिटर, पूरा कोण, ठीटा और 9 मैंने ठीटा दिया वा है, ऐसा मान लेता है, सिद क्या करना है, सिद करो, कि मिनार के उचाही जो है, वो 6 मिटर है क्या, यह सिद करना अपने दो, तो चलिए प्रूब करते हैं इसको सिद्ध करते हैं अबनु तो यहां देखो तिरी बूजे A, B, C में लंब और यह आदार 10 ठीटा लंब तो क्या है A, B और आदार क्या बना B, C और ठीटा कमान क्या है आप नबब माइनस ठीटा तो 10 नबब माइनस ठीटा A B का मान क्या है रहे है? H B C का मान 4 तेन नमबर माइनर ठीटा क्या होता है? को ठीटा ऐसा हमने साथ कॉन दो में पढ़ा था exercise साथ कॉन दो में H बटे 4 समीकर नमबर 1 इसी परकार तिरभूज A B D ले लेंगे अपकी बार पूरा ले लेंगे तिरभूज A B D तो वो ही 10 ठीटा लंब लंब A B है और आदार क्या है? B D तो 10 ठीटा बार A B का मान क्या है अपना? H B D का मान 9 समीकर नमबर 2 इन दोनों का आपस में क्या कर दो? गुना समीकर एक गुना 2 से एक को 2 से गुना करोगे को ठीटा गुना 10 ठीटा H से वाली स्वाल हमारी बुक में 300 वाल है इसलिए सबका पैटन है कि और इस टाइप की अंसर आते हैं इसके H बटे 4 गुना H बटे 9 अब आपको पता है कि 10 का उल्टा कौन होता है? तो मैं इसको क्या लिख देता हूं? 10 ठीटा गुना 10 ठीटा h को h से गुणा किया तो h square 9 को 4 से गुणा किया 36, 10 से 10 cancer, तो h square बराबर कितना है 36, दोनों तरफ क्या ले लोगे, वरग मूल दोनों तरफ वरग मूल लेने पर जब दोनों तरफ वरग मूल लोगे तो h बराबर अंडूट 36, तो h कमान कितना है 6 मीटर, वेशे तो plus minus का आता है, लेकरorter आपको ही पता है उँचाहिए, किस में होती है plus में होती है, तो इसलिए h कमान हमने 6 लिए, minus में नहीं लिए तो मिनार के उँचाहिए में कितनी मिली मिनार के उँचाहिए 6 मीटर पात हो गई हमे, जो कि में सिद्ध करना था बहुत इजी सा कॉंसेप्ट था इसको नवर मायने ठीटा लिखेंगे इसको ठीटा लिखेंगे तो दियावार हमने जो लिखा था उसका एकोड़ी हमने लिख दी 27 गाज कुश्या नहीं देखें चाड़क के एक और मिनार और दूसरी और एक मकान सित हैं जब के एक और मिनार तो दूसरी और एक मकान सित है पहले यहाँ पर और आके पढ़ लेते हैं मिनार के शिकर से मकान की च्छत और आधार के उनमन कौन करम से 55 साथ है तो मकान की उचाय बारा मिटर है चिलिए अपने को एक कंडिशन हो रहे दिख कि मकान की उचाय कितनी होता है दी बारा मिटर मकान की उचाय तो मिनार के में उचाय ग्याद करनी है यह बारा होगा तो इतना इतना यह भी बारा ही होगा आपको भी पता हैं ठीक है अब सड़के एक और मिनार यह मिनार थी अपने और यह मकान है अपना मिनार के सिखर से मकान की छत का अनमन कौन क्या समझें दूबार सुनो मिनार के सिर्ज से मकान की छत का अनमन कौन कितने टिकरी का उता रहे है पेंतार टिकरी का उता रहे है पहले तो यह पेंतार इसका उता यह भी कितना होगा पेंचतार इसक और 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 आदार का उना किसका आदार म्कानका अदार मेना इंग समझा गया यवा फिर से देखेगा इस सड़के एक बारा मीटर है तो अपने मानने तो यह भी बारा मीटर है और इसको एच लिख देता हूं मैं A B C D E ठीक है और इसे बोला है कि मीनार के सिर्ष से मकान की छट का अवनमन कौन 45 है फिर उसके बाद में उसके आधार से किसके आधार से मकान के आधार से 60 है कौन अवनमन कौन बनाती है तो यहां पर देखें तो दिया वाकिया पहले वो लिख लेते हैं दिया है कि मकान की उचाई 12 मीटर और मिनार के उचाई 12 प्लस है जो कि हमें ग्यात्वी करना एक तरीके से मिनार के सिर से आउनमन कौन 15 डिगरी वह 60 डिगरी है यह अपने पूरी कैटेगरी थी इसमें अब हमें करना क्या है पहले आप जो लेना चाब ले सकते हो या तो त्रीबूजे अब ले लो या फिर त्रीबूजे असे डी ले लो तो त्रीबूजे A, B, E में त्रीबूजे A, B, E में लंब और ये इसका अधार 10 ठीटा लंब बटे आदार H बटे B, E तो 10 का मान ठीटा का मान किता है यहाँ पेंटा है डिगरी H बटे B, E और 10 पेंटा इसका मान क्या होता है? 1 होता है H बटे B, E तो B, E का मान क्या है अपने पास? H मेटर समी का नंबर 1 इसी परकार तीबूज ले लेंगे A, C, D में पूरा ले लेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक 10 साथ लंब बटे आदार 12 प्लस H बटे C, D और 10 साथ का मान अंडूर तीन 12 प्लस H बटे C, D तो C, D का मान क्या मिल गए? एक तरीके से 12 प्लस H बटे अंडूर तीन समी का नंबर 2 अब मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर देता हूँ कि B, E यह ना वो C, D के बराबर एक तरीके से B, E, C, D के बराबर दोनों बराबर दूरी बिस्तित है तो समीकन एक बात दो से दोनों के दोनों B, E और C, D बराबर होगे तो H बराबर 12 प्लस H बटे अंडूर 3 वज़े को ना किया? तो वज़े को ना किया? तो मैं क्या मिला? H अंडूर 3 वराबर 12 प्लस H, H अंडूर 3 माइनस H वराबर 12, H को म ले लेंगे तो अंडूर 3 माइनस 12, H बराबर 12 बटे अंडूर 3-1 इसको क्या करते हैंगे हैं परिमेकरन करते हैं अंडूर 3-1 अंडूर 3-1 तो 12 अंडूर 3-1 A-B A-B अंडूर 3-1 का स्क्वाइर तो यहां गया 12 अंडूर 3-1 3-1 3 में से गया 2 तो 12 अंडूर 3-1 बटे 2-2 का बागबारे में लगा कितना हैं 6 अब 6 गुणा 1.732 प्लस 1 गुणा कर दो 6 गुणा 2.732 से तो गुणा करेंगे तो 6 गुणी 12 18 एक 19 42 एक 43 12 चाह सोड़ा तो 16.392 मीटर हता है हैं हमें क्या पूछा था इसने इसने पूछा था उचाही पूछी थी आता है मिनार की उचाही 12 प्लस 1 था तो 12 में 16.392 जोड़ोगे तो 28.392 मीटर आएगा फिर से देखें इस क्यूशन को इसने बोला है कि मकान की उचाही 12 है मिनार की उचाही 12 प्लस 1 ले लिए यहां थे ले के यहां तक मिनार की शिर से आउनरमन कोंड 8560 का है तो पहरे त्रफ़ोज ले ले लेंगे त्रफ़ोज A, B, E त्रफ़ोज A, B, E में 10 theta ब्राबर H बटा B, E, तो theta मान 55 साथ, तो 10, 45 ब्राबर H बटा B, 10, 45 का मान 1, 1 ब्राबर H बटा BE, तो BE ब्राबर H मीटर, समिह गणे, इसी प्रगातिर पूज, A, C, D में, 10, 6, ब्राबर 12 प्लस H उटे, C, D और 10, 6, गमान क्या होता है, अंडूर 3 होता है, तो अंडूर 3 ब्राब 12 प्लस H उटे, C, D वज़े गुणा किया, तो H, अंडूर 3 ब्राब 12 प्लस H यह H द्राइगा, तो किसका हो गया, माइनस का, H को मलिया, तो अंडूर 3 माइनस एक, ब्राब 12, यह गुणा में था, इदराते ही बाग में आ गया, पिर इसका क्या कर लेंगे, परिमे कर लेंगे, यह रोका, तो प्लस प्लस से लिग लेंगे, अंडूर 3 प्लस 1, A माइनस भी A प्लस भी, तो अंडूर 3 का स्क्वार 3, A का स्क्वार 1, 3 में से गया, 2, 2 का बाग 12 में लगाएंगे, 6 आएगा, अंडूर 3 का बाग 1, 1.72 प्लस 1, जोड़ा, 2.72, 6 को जब इसे गुणा करेंगे, तो 16.32, 3, 9, 2 मिटर आएगा, पूरी मिनार के उचाई पुछी थी, तो 12 एक्थार H अंडूर ने निकाली, अपने, H कितना है अपना, H अपना है, 12 में 16.32 जोड़ोगे, तो 28.32 आएगा, अब इस उनिट का अपना last question है, जो chapter complete हो जाएगा, अपना exercise no.8, तो देखें, last question कैसे करना है, तो question no.28 देखें, यदि सूर्य का उनिंग कॉण्ट 30 डिगरी वाशाट डिगरी है, तो दोनों उनिंग कॉण्ट पर 15 मीटर उचाएगे, खंबे की चाहें की लंबाई का अंतर ग्याद करें, आपको दियावाई ये है, कि खंबे की उचाहेगे तो 15 मीटर है, और कॉण्ट कितने उतार है, 60 और 30 का उतार है, A, B, C और D, और पुछा है कि इन दोनों कॉण्ट के बीच का अंतर पुछा है, उनिंग कॉण्ट का अंतर पुछा है, तो ये हम ले ले लेते हैं, और ये Y कर लेते हैं, हमें तो Y चाहिए वैसे भी, तो दियावा क्या है, खंबे की उचाही, बारक स्वर्वण पंदा मीटर, और सूर्य का उनिंग कॉण्ट, 60 डिग्री वाए, 30 डिग्री है, सीडी पूछा है अंतर तो देखें क्या करना है, तिरे भूजे, A, B, C में, लंब और आदार, 10 ठीटा, A, B बटे, B, C, 10, 60, लंब बटे आदार है, लंब अपना पंदा है, और आदार के अपना X है, तो 10, 60 का मान, अंडूट 3, पंदा बटे, X, तो वज़े गुणा करोगे, तो X अंडूट 3 ब्रावर 15, तो X ब्रावर 15 बटे, अंडूट 3, परिम्यकर्ण कर दो, तो 15 अंडूट 3 बटे, 3, 3, 5 पंदार, तो अपना क्या है, 5 अंडूट 3 मीटरा है, X, अब Y के लिए देखें, तो तिरिभूज, A, B, D में, 10, 30, लम्यकर्ण क्या है, 15 अधार, X प्लस Y, 10, 30 का मान होता है, एक बटे, अंडूट 3, X का मान, 5 अंडूट 3 प्लस Y, वज़ गुणा कर दो, वज़ गुणा करोगे, तो 15 अंडूट 3, ब्रावर, 5 अंडूट 3 प्लस Y, ये 5 अंडूट 3 अधार जाएगा, तो किसका हो जाएगा, माइनस का, तो 15 में से 5 अंडूट 3, ये जो Y की वज़ लिए है, तो Y ब्रावर, 10 गुणा, अंडूट 3 का मान क्या होता है, 1.72 होता है, तो Y ब्रावर कितना जाएगा, जब इसको इससे गुणा करोगे, 10 अंडूट एक अंडूट बढ़ जाएगा, सत्या पॉइंट 3.2 मीटर आया, अता है, चाहें की लंबाई का अंतर, चाहें की लंबाई का अंतर, सत्या पॉइंट 3.2 मीटर प्राप्थ होगा, यह बाई फीसे देखें इसक्रिष्ण को, यदि सूर्य का अंडूट 360 डिगरी है, तो इन दोनों की बीच का अंतर पुछा था इसने, तो खम भी कुछ चाहें पंदा है, तिर्भू जेबीसी लेंगे, तिर्भू जेबीसी में यह मुचाहित 15 मीटर है, और आधार के अपना X है, तो तेन साट कामान अंडूट 3 ले लिया, पंदा बटे X, तो वजे गुणा किया, तो X अंडूट 3 ब्रावर 15, अंडूट 3 गुणा अंडूट 3 बटे अंडूट 3, अंडूट 3 को अंडूट 3 से गुणा किया 3, तो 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 त अब अपना जो exercise जो 8 है वो आज यहां पर complete हो गया पूरा मैंने सारे के सारे कुछन आपको बताए हैं अगर फिर भी कोई doubt हो कुछी mistake होई हो तो उसको बोलों समाप कर देना और अगर इसमें आपको कोई भी doubt हो तो आप comment करके या फिर आप अपने doubts के जो option है उस पर जाके आप पूछ सकते हो हैं तब तक के लिए धन्यवाद